गुड मॉनिंग प्यारे स्टूडेंट आपके सामने आने का मेन परपस यह है कि मैं आज आपको थोड़ा बताग पाऊं कि टेलिग्राम जो है वो अगर लैप्टॉप पे हम यूज करते हैं तो लैप्टॉप पे यूज करने के दो तरीके हैं हमारे या तो हम एक एप्लिकेशन डाउनलोड करने अपने लैप्टॉप में जो कि बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी है और वो बेस्ट भी है दूसरा ओप्शन है आप वैब टेलिग्राम यूज करें मैं पहले वैब टेलिग्राम यूज करना बताता हूँ यहाँ पे डालेंगे W,E,V,B,T,E,E,L,E,T,E,E,T,E,E,E,E,T,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E,E फोन नमबर बता यह है, now मैं क्या करता हूँ, अपना फोन नमबर डाल देता हूँ, जैसे मेरा फोन नमबर है 98996000701, ठीक है, जैसे ही आप next करेंगे, आप okay जैसे ही करेंगे, यहाँ पे यह या तो OTP मांगेगा, नहीं तो कई बार क्या होता है, direct भी access, OTP तो लेगा आपका, देखें OTP, और OTP मेरा आया है 22015, टेलिग्राम पे ही आएगा, इसके लिए आपके मुबाइल में टेलिग्राम होना जरूरी है, यह देखें, और यह मैं इसे कर देता हूँ, cancel, अब यहाँ पे यह टेलिग्राम मेरा open हो गया है, now, same process आप मुबाइल फोन में भी आप apply कर सकते हैं, और laptop में भी, Google Chrome पे, जिसके मुबाइल फोन में storage नहीं है, या फिर जो laptop नहीं करता, कोई और भी, Google पे जाना है, और सेम इस तरीके से करना है, आपका start हो गया, टेलिग्राम, टेलिग्राम यूज होते ही, आप क्या करेंगे, यहाँ पे जैसे कि अगर मुझे जोइन करना है, ग्रूप में, तो यहाँ पे लिखना है, S-H-I-K-S-H-A, शिक्षा ध तो तीन पॉइंट आ गए हैं, यहाँ सिक्षा धाम के देखे, तो एक सिक्षा धाम है, एक सिक्षा धाम 11th है और एक 12th है, तो 11th वाले बच्चे 11th वाले section को जोइन कर लेंगे, और 12th वाले बच्चे 12th वाले को जोइन करेंगे, और normal एक जोइन करना है, एक यहाँ पे दे हमारा mobile phone के google chrome से भी same process है और laptop के google chrome से अब हम बात करते हैं कि sir हम laptop में भी application टालना चाहते हैं तो मैंने यहां पर रिखा telegram और telegram लिखने के बाद देखो first option आ गया telegram.org इस बात को ध्यान रखें आप यहां पर जैसे ही click करेंगे click करने के बाद यह पूछेगा हमसे कि आप telegram android का application चाहिए या apple iphone का चाहिए या फिर laptop का चाहिए तो ना हमें तो laptop का चाहिए और laptop में Mac है तो Mac के लिए और PC है तो PC के लिए तो मैंने PC करा है इसके बाद get telegram for window यहां पर click करेंगा क्लिक करने के बाद एक application डाउनलोड होगा और यह application हमारा बहुत जल्दी डाउनलोड हो जाएगा ज्यादा lengthy नहीं है इसको click करने के बाद आपको क्या करना है run करना है run करने का मतलब है जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो next option आएगा और आपका application इंस्टॉल हो जाएगा जैसे ही आपका install application होगा कुछ आपके पास इस तरीके का face दिखेगा ठीक है इस तरीके का face दिखना चालो हो जाएगा अब यह application है और इस application को कैसे यूज करना है desktop पे icon भी बन जाएगा कैसे यूज करना है बड़ा ही आसान है यहां पे लिखना है सिक्षा इसमें mobile phone की हमें जरूरत ही नहीं है बस एक OTP डालना है और login हो जाएगा देखो 11 वाले बच्चे 11 को choose करेंगे 12 वाले 12 और 11 वाले 12 दोनों इस वाले section को सिक्षा धाम वाले को तो join करेंगे यह दोनों group है हमारे और यह channel है group और channel में क्या फरक होता है channel में सिर्फ मैं message कर सकता हूँ और group के अंदर आप भी message कर सकते हो benefit क्या है इसके अंदर किसी का number personal number share नहीं होगा जब तक आप individually message नहीं करते second thing के आपको देखना पड़ेगा कि अगर मुझे sir से directly बात करना है तो मैं क्या करूँ तो जैसे कि same यहाँ पर मैं अपना number डाल दूँ तो या तो phone number डाल दो search bar में या फिर जिस नाम से अपने mobile phone में save कर रखा है जैसे कि मैं डालता हूँ मुझे बात करनी है suppose करो 11th के बच्चों से तो 11th के बच्चों से अगर मैं मुझे बात करना है suppose मेरे पास आ रहा है तन्नू तन्नू से बात करना है तो मैं तन्नू पे click करूँगा now we can chat individually तो सभी बच्चों से ये request है कि जब आपको कोई personally जैसे की कोई doubt है especially कुछ बच्चे सोचने सर ग्रूप में डालेंगे सब देखेगा तो आप individually भी मुझे telegram कर सकते हैं और साथ के साथ आपके पास यहाँ voice option भी है और सारे option यहाँ मिल जाती है sir इसका join करने का क्या benefit होगा main benefit यह है कि आप आज भी अगर इस group को join करते हो न तो मेरे जितने भी messages हैं यह सारे आपको दिखेंगे सारे starting से लेके अब तक यानि आपके document misplaced नहीं होगा document आपके पास ही रहेगा तो बस इतनी से जानकारी देनी थी मैं दुबारा बता देता हूं एक है हमारा application जो laptop में डाल सकते हैं दूसरा हमारा है एक android जैसे कि हम google chrome से कर सकते हैं ठीक है तो चलिए बस इतनी information देना था आगे कोई अगर issue आता है तो आप discuss कर सकते हैं तो यहीं पर इस video को खतम करते हैं stay home, safe home